तो हेलो दोस्तों स्वागत है आपका एक बाद फिर से हमारे चैनल में आज हम सीखेंगे कुछ नया हेर कलर तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज हम सीखते हैं 900S कलर कैसे करें सबसे पहले लेते हैं ब्लॉंडर और 30 वॉल्यूम डेवलेपर इसको कर लेते हैं मिक्स, मिक्सिंग रेशियो आपको पता होगा ब्लॉंडर और डेवलेपर का मिक्सिंग रेशियो होता है जितना ब्लॉंडर होगा उसका तेड़ गुना अपना डेवलेपर होगा तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दोस्तों इसे मिक्स करने के बाद हम सेक्शन निकालेंगे ह का और एक कऱके सारे से क्षी कों विबंग तरीकर से नसलेंगे और इस में हाई लाइट करेंगे तो दोस्तों दोपन लगा करें अच्छी तरीके से ब्रस से लेख सकते हैं, हम विबंग कर रहा हूं बालों में इसी तरीके से आप आपको भी प्रफिलड करनी है और फोल्ड कर देना है फॉल्ड तो और कुछ इस तरीके से आपको कर देना है ऐसी करके एक एक सेक्षन बाइस एक सेक्शन में आपको हाइलाइट बाननी है रिवीविंग तरीके से और इसको पैक करके छोड देना है 20-25 मिनिर्ट आफ्टर 25 मिनट चेक करेंगे तो देख सकते हैं हमारा जो ब्लीच है वो हो चुका है बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लाइट को बैक वास पे ले जाएंगे सारे फॉयल पेपर को खोल देंगे और इसमें से जो भी अपना क्रीम है उसे निकाल देंगे उसके बाद हम करेंगे पानी से रिंसाउट रिंसाउट करने के बाद हम लेंगे ब्लू शैंपू ब्लू शैंपू से वाश करेंगे ब्लू शैंपू से इस लिए वाश करेंगे क्योंकि हमें इसमें से यल्लो टोन को कट करना है इसलिए ब्लू शैंपू यूज करते हैं सैंपू से वाश करेंगे बाद हम लेंगे जी कॉम और जी कॉम से बालो को अच्छी तरीकिते सोल जाएंगे, उसके बाद करेंगे ड्रायर, सुखा करेंगे छेटेके करने के बाद हम लेंगे मैजरल की 900 est कलर की ट्यूब और 20 volume अपना developer और दोस्तों इसको कर लेंगे mix mix करने के बाद हम इसे बालों में section by section apply करेंगे पहुत ही अच्छी तरीके से दोस्तों जिस तरीके से मैं apply कर रहा हूं ऐसी आपको apply करते जाना है और साथ ही साथ कॉम करते जाना है ताकि सारे बालों में अच्छी तरीके से apply हो ज करेंगे और blow dryer करने के बाद आप देख सकते हैं वाँ beautiful result आ चुका है बहुत ही अच्छा क्लिर आया हमारा 900 एश का तो गाई ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें comment करके बताए आपको क्या सीखना है हम आपको detail में पूरी वीडियो बना गर कर देंगे thank you so much bye bye